Hello everyone, last lecture में हम डिस्कस कर रहे थे चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में और इस lecture में हम उसे कंटिन्यू करेंगे। लास्ट lecture में जो हमने डिस्कस किया था वो किए थे डिफरेंट टाइप्स ऑफ एग्जाम्पल, जिसमें हमने लिया था कि अगर हमें चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन गिवन है तो हम electric field की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे। ओके, और लास्ट lecture में मैंने कुछ एग्जाम्पल्स आपको एज ए प्रैक्टिस प्रॉब्लम दिए थे। सबसे पहले इस lecture में उन एग्जाम्पल्स को हम डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे जस्ट हम डिस्कस करेंगे क्योंकि हम ऑलरेडी उनके बारे में लास्ट lecture में डिस्कस कर चुके थे काफ़ी अच्छी तरीके से। सो क्वेश्चन था कि हमें फाइंड आउट करना था charge where charge density on the ring of radius r is given like this expression. So इस एक्सप्रेशन से तो हमने जैसे कि लास्ट lecture में डिस्कस किया था lambda is equal to d q over d l, और यहाँ से हम यहाँ से q की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, q is equal to integral of d q, तो ये आ जाएगा लैम्डा डी एल। अब हमें पता है जो रिंग होती है, अगर हम रेडियल कोऑर्डिनेट के टर्म्स में देखें तो रिंग जो होगी, अगर ये फाई कोऑर्डिनेट है और ये डी फाई कोऑर्डिनेट है, तो ये जो डी एल होगी ये हम कैसे निकाल सकते हैं, ये आर है तो ये आर डी फाई होगी। यानी कि रिंग के केस में जो डी एल की वैल्यू हो जाएगी वो आर डी फाई हो जाएगी। वही हमने यहाँ पे किया है, डी एल की जगह आर डी फाई रख दिया और लैम्डा की जगह ये वैल्यू रख दी। ये हम ऑलरेडी लास्ट क्लास में कर चुके हैं, इसलिए हम ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। अगेन जब हम इंटीग्रेशन करेंगे तो यहाँ पे वन का इंटीग्रेशन आएगा, डी फाई का इंटीग्रेशन फाई आएगा और लिमिट है जीरो टू टू पाई, और यहाँ पे cos phi d phi zero to two pi आपको पता है ये वैल्यू जीरो होती है फ्रॉम स्टैंडर्ड इंटीग्रेशन, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ से हमारे पास वैल्यू आ जाएगी lambda naught r two pi. Second जो एग्जाम्पल आपको दिया था वो दिया था कि लैम्डा की वैल्यू अगर ये हो जाए lambda naught sine square phi, in that case q again वही एक्सप्रेशन आएगा। अब आपको क्या करना है, आपको ये चीज़ अच्छे से याद रखनी है कि अगर आपको लैम्डा गिवन है एंड टोटल चार्ज पूछा है तो आपको बेसिकली क्या निकालना है, ये इंटीग्रल सॉल्व करना है, q is equal to integral lambda d l। तो आप ये ध्यान रखेंगे। सबसे पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अपने नोट्स खुद बनाइए और इन चीज़ों को आप कहीं पे शॉर्ट नोट्स की टर्म में लिखते रहिए, किसी पोर्शन में, किसी स्पेशल नोटबुक में। जब भी आप एग्जामिनेशंस के लिए जाएंगे तो आपको केवल ये फॉर्मूला लिखना है और कोई एग्जाम्पल नहीं करना है। उस नोटबुक में जो आपका स्पेशल नोटबुक होगा उसमें कोई एग्जाम्पल नहीं करना है। जब आप एग्जामिनेशन के लिए जाएंगे, फॉर एग्जाम्पल आपका NET का एग्जाम है, आप एग्जामिनेशन के लिए जा रहे हैं, तो जब आप जा रहे हैं या उससे पहले दो चार घंटे जो भी आपके पास टाइम बचा है, आप केवल ये स्पेशल फॉर्मूले जो आप आ, कहीं कहीं पे यूज़ होते हैं और ये वाला जो फॉर्मूला है जैसे, इसको आप लिख सकते हैं। आपके लिए वो स्पेशल फॉर्मूला कुछ भी हो सकता है, राइट। आपको फील होता है कि नहीं ये थोड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, मुझे याद रखनी चाहिए, जस्ट राइट इट डाउन। उसके आगे पीछे कुछ ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है कि ये क्या है। तो आप इस एक्सप्रेशन को उस बुक में डायरेक्टली ऐसे लिख सकते हैं। अब आपको पता है इसका मतलब क्या है। एक आपका नॉर्मल नोटबुक में तो आप सभी कुछ लिखेंगे, लेकिन एक स्पेशल नोटबुक होगा, उसको आप कैटेगराइज मत कीजिए सब्जेक्ट वाइज, नोटबुक के ही अंदर आप कैटेगराइज कर लीजिए, लाइक, अ, कुछ पेज ईएमटी के लिए रख दीजिए, कुछ पेज मैथमेटिकल फिजिक्स के लिए, कुछ पेज क्लासिकल फिजिक्स के लिए, और उनके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फॉर्मूले उसमें लिख दीजिए। तो जब आप, अ, एग्जाम देने जाएँगे उससे पहले आपके पास एक ही बुक होगी जिसको आपको रिवाइज करना होगा, राइट। सो वो चीज़ आप कर लीजिएगा। ओके, चलिए हम यहाँ पे लैम्डा की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देते हैं। लैम्डा की वैल्यू जब सब्सटीट्यूट करेंगे तो ये lambda naught sine square phi और डीएल की वैल्यू तो हमने रिंग के लिए आर डी फाई लिखी ली है, तो उसमें तो कोई डाउट नहीं है। आर कांस्टेंट है तो आर बाहर ले लेंगे रिंग के लिए, तो ये आर बाहर आ गया। नाउ ये इंटीग्रेशन आ गया zero to two pi sine square phi d phi. अगर आप लोगों ने मैथमेटिकल फिजिक्स की lecture series, uh, vector algebra and vector calculus वाली लेक्चर सीरीज पूरी देखी होगी तो आपको इस इंटीग्रेशन में कोई डाउट नहीं होगा। आई होप अगर किसी ने नहीं देखी है तब भी वो ये, ये इंटीग्रेशन आसानी से सॉल्व कर सकता है। पर यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात ये है कि इस इंटीग्रेशन की वैल्यू हमने वहाँ पे आपको बताई थी कि ये one of the standard integration है और इसकी वैल्यू होती है पाई। चाहें तो आप सॉल्व कर दीजिए। कैसे सॉल्व करेंगे आप? इस साइन स्क्वायर फाई को आप लिख देंगे one minus cos two phi upon two, right, and फिर आप उसका इंटीग्रेशन कर दीजिए, आपके पास आंसर पाई आएगा। तो आप इस स्टैंडर्ड इंटीग्रेशन को भी आप स्पेशल नोटबुक में लिख सकते हैं। अगर मैथमेटिकल फिजिक्स के वेक्टर, अ, कैलकुलस वेक्टर अलजेब्रा वाला प्लेलिस्ट आपने देख ली है तो फिर आपको इसकी ज़रूरत नहीं होगी क्योंकि आप वहाँ पे ऑलरेडी इसको लिख चुके होंगे। सो एनीवे, मुझे ये इंटीग्रेशन कभी भी सॉल्व नहीं करना है क्योंकि मुझे ये स्टैंडर्ड इंटीग्रेशन याद है, तो ये आ जाएगा हमारे पास। देखिए कुछ स्टैंडर्ड इंटीग्रेशंस आपको अगर याद हैं तो जो एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस बना, बनाते हैं वो लोग इस चीज़ को कहीं ना कहीं दिमाग में रखते हैं कि ये इंटीग्रेशन अगर बच्चे को याद है तो आंसर क्विकली निकल आएगा। अदरवाइज आपका प्रॉब्लम उतना, अ, टाइम कंज्यूम नहीं करेगा जितना आपका वो इंटीग्रेशन कंज्यूम करेगा। लेकिन जो एग्जामिनेशन क्वेश्चन बना रहा है वो एज्यूम करके चल रहा है कि वो इंटीग्रेशन आपको स्टैंडर्ड है तो याद होगा, इसलिए आपको टाइम नहीं लगना चाहिए, तो इसलिए आपको ये इंटीग्रेशंस याद रहने चाहिए। सिमिलरली आप कॉस स्क्वायर फाई के लिए करेंगे तो यहाँ पे lambda, uh, naught sine square phi था, अब सिंपली साइन स्क्वायर फाई की जगह कॉस स्क्वायर फाई आ जाएगा, तो ये cos square phi, again this entire value sine square phi d phi limit zero to two pi is also pi, and cos square, uh, phi d phi zero to two pi is also pi. ये स्टैंडर्ड इंटीग्रेशन है, uh, as I mentioned earlier, so इनको आप याद रख लीजिए। ओके, सो ये हमारे पास टोटल चार्ज की वैल्यू आ गई। तो आई होप सब लोगों का एक, अ, आंसर आ गया होगा। Now we will move to next example.
नेक्स्ट एग्जांपल क्या है हमारे पास, हमें फाइंड आउट करना है electric field at point O at this point if the charge density of semicircular wire is lambda. इसकी चार्ज डेंसिटी कितनी दी है, लैम्डा की बात, राइट। अभी हमको वो सारे फॉर्मूले पता होने चाहिए जो अभी तक हमने, अ, electric field के निकाल लिए हैं। तो electric field के अभी तक हमने तीन फॉर्मूले निकाले, एक पॉइंट चार्ज का फॉर्मूला निकाला, एक वायर का फॉर्मूला निकाला रॉड का which has length L, right, and एक निकाला हमने रिंग का जिसका रेडियस आर है और चार्ज डेंसिटी लैम्डा थी, राइट। ये अभी तक हमने निकाला। अब हम इसका फाइंड आउट करना है, तो ये हम कैसे करेंगे, वही सेम ट्रिक है। ट्रिक क्या है कि हम इस पूरे सेक्शन को एक स्मॉल सा एलिमेंट अज्यूम कर लेंगे पूरे सेक्शन में। सो लेट्स से ये हमने एक स्मॉल एलिमेंट अज्यूम कर लिया, राइट। तो ये हमारे पास सेक्शन बन गया, ये हमारे पास फाई हो गया लेट्स से, तो ये हो गया डी फाई। अगर ये डी फाई है तो इस एलिमेंट की लेंथ कितनी हो जाएगी, R d phi. Okay, so therefore charge on small element, right, R d phi will be कितना होगा, हमें पता है कि लैम्डा की डेफिनेशन क्या होती है, D Q over D L, right. So यहाँ से स्मॉल एलिमेंट में चार्ज कितना होगा, D Q is equal to lambda into D L, where D L is the element, और यहाँ पे डी एल की वैल्यू कितनी है हमारे पास, आर डी फाई, तो उसको हम लिख देंगे lambda into R D phi. Okay, I hope यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अभी आप इसको ध्यान से समझिए, हमें ये सेमी सर्कुलर लूप दिया है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का, इसका हमें फाइंड आउट करना है electric field at point O. लेकिन हमने क्या एज्यूम किया, हमने एक स्मॉल सा सेगमेंट एज्यूम किया जिसको हम as a point charge consider करेंगे और उसकी वजह से ओ पॉइंट पे electric field find out कर लेंगे, राइट। क्योंकि ये स्मॉल सेक्शन है तो इसे पॉइंट चार्ज कंसीडर कर सकते हैं, तो उसकी वजह से electric field find out करेंगे। Therefore electric field due to small element at point O, right? Small element की वजह से पॉइंट O पे कितना electric field होगा, तो हम लिख सकते हैं that will be very small, right? Now electric field ध्यान दीजिए, यहाँ पे मैंने दो चीजें लिखी हैं, वेक्टर क्वांटिटी लिखी है, तो इसके पास दो इंफॉर्मेशंस होंगी, एक मैग्नीट्यूड होगा और एक डायरेक्शन होगी। सो, हम सबसे पहले मैग्नीट्यूड लिखेंगे, राइट। सो मैग्नीट्यूड क्या होगा, one by four pi epsilon naught. Now DE is the small electric field due to a small element dl, right? तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, dq divided by, और डिस्टेंस कितना है इस एलिमेंट से O का डिस्टेंस कितना है, radius of semicircular loop, that will be r square. So this part is the magnitude part.
Everybody is clear. Now we need to write direction. और डायरेक्शन क्या होता है? यूनिट वेक्टर। यूनिट वेक्टर हम कैसे लिखेंगे? देखिए, अब ओ पॉइंट पे मुझे पता है डीई की जो डायरेक्शन होगी वो ऐसे होगी, राइट? इस डायरेक्शन में डीई होगा, ये मुझे पता है। अगर ये मुझे पता है तो मुझे ये भी पता है कि अगर ये एंगल फाई है तो ये एंगल भी फाई होगा। अब मुझे पता है अगर किसी वेक्टर का मुझे एक्स एक्सिस से, वाई एक्सिस से और जेड एक्सिस से एंगल पता है तो उसका यूनिट वेक्टर कैसे लिखते हैं, बिकॉज यूनिट वेक्टर ही तो डायरेक्शन होती है। तो ये तो हमने मैग्नीट्यूड लिख दिया, अब डायरेक्शन की बारी है। तो मैं आपको एक बार फिर से रिवाइज करवा दूं, अगर किसी वेक्टर का एक्स एक्सिस से एंगल अल्फा है और वाई से एंगल बीटा है, इन दैट केस अगर मेरे को उसका यूनिट वेक्टर लिखना है तो यूनिट वेक्टर हो जाएगा हमारे पास cos alpha i cap plus cos beta j cap। इस तरीके से यूनिट वेक्टर लिखते हैं। ये चीज हम अच्छे से कवर कर चुके हैं vector algebra and vector calculus वाले सेक्शन में, आप चाहें वहां जाके देख लीजिए। सो यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो ये जो डीई वेक्टर अभी है हमारे पास, इसका एक्स एक्सिस से एंगल कितना है फाई, और वाई एक्सिस से कितना एंगल है आप देख लीजिए 90 माइनस फाई। तो यूनिट वेक्टर क्या बनेगा? यूनिट वेक्टर हम लिख सकते हैं कॉस फाई, पर ध्यान दीजिए जो ये कॉस फाई है ये नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में, अगर मैं रेफरेंस एक्सिस ले लूं, ये रेफरेंस एक्सिस है, ये एक्स डायरेक्शन है, ये वाई डायरेक्शन है, तो जो कॉस फाई है, राइट, ये वाला जो एक्स वाला कंपोनेंट है इस डी का, that is in negative direction, इसलिए माइनस आई कैप लिखेंगे। ओके, प्लस अब बात आती है cos 90 minus phi, right, and then हमें y वाला कंपोनेंट देखो इस ई का नीचे की तरफ होगा, that is minus j cap. I hope सबको क्लियर हो गया होगा यहाँ पे। ओके, नाउ हम इसको, तो हमारा डीई के दो इंफॉर्मेशन था, एक मैग्नीट्यूड था और एक डायरेक्शन था। जैसे ही हमने ये चीज लिखी हमने पूरा प्रॉब्लम सॉल्व कर लिया। अगर आप यहाँ तक लिख पा रहे हैं, क्योंकि आपको पता है इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर क्वांटिटी है, दो इंफॉर्मेशन कैरी करेगा, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन। मैग्नीट्यूड हमने पॉइंट चार्ज का फॉर्मूला यूज किया और डायरेक्शन के लिए हमने वेक्टर अलजेब्रा का बेसिक कंसेप्ट यूज किए कि यूनिट वेक्टर हम कैसे लिखते हैं। डायरेक्शन बेसिकली यूनिट वेक्टर से रिप्रेजेंट होती है। चलिए अब हम यहाँ पे इसको थोड़ा सा मॉडिफाई, जस्ट मैथमेटिक्स है, सो ये आ जाएगा हमारे पास DE is equal to 1 by 4 pi epsilon naught. Now tell me what is the value of dQ. So from equation number 1, from equation 1, dQ is given to us, that is lambda r d phi over r square. Can you see that this r square is there, right? और यहाँ पे हम लिख देंगे इसको cos phi minus I cap, uh, minus sin phi j cap, right? So I should write it, uh, okay. तो ये ऐसे लिखते हैं क्योंकि cos 90 minus phi क्या होता है, sin phi होता है। तो इस r से एक बार ये r कैंसिल हो जाएगा, तो हम therefore Net electric field, electric field at point O due to semicircular loop, loop of radius R would be, कैसे निकालेंगे? हमने इस स्मॉल सेक्शन की वजह से electric field O point पे निकाल लिया है, तो अब मेरे को ऐसे ऐसे बहुत सारे स्मॉल सेक्शंस होंगे, राइट। आपको अब बताने की जरूरत नहीं है हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, उन सारे स्मॉल सेक्शंस को ऐड कर देंगे और उस एडिशन को क्या बोलते हैं, समेशन। तो जस्ट जो ये electric field हमने निकाला है इसको इंटीग्रेट करना है, right. So E is equal to हो जाएगा हमारे पास integration of D E, okay. Just आप इंटीग्रेट कर दीजिए, तो हाँ हम यहाँ पे इंटीग्रेशन लिख देंगे lambda upon four pi epsilon naught R, ये आ जाएगा cos phi minus I cap minus sine phi J cap, okay, और यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास डी फाई, ओके। अभी हम लिमिट्स पुट करेंगे, उसको बाद में रखते हैं। चलिए यहाँ से अगर हम करें इसको सॉल्व तो ये आ जाएगा lambda upon four pi epsilon naught R integration minus cos phi I cap that is d phi, right, and, uh, minus sine phi integration d phi और यहाँ पे जे कैप लिख दिया, राइट। अब बात आती है हमें इंटीग्रेशन लिमिट रखनी है फाई की। आप देखिए यहाँ पे इंटीग्रेशन फाई के रिस्पेक्ट में हो रहा है। अब चलिए डायग्राम पे चलते हैं। तो फाई कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा? ये एंगल फाई है जो कि एक्स एक्सिस से एंगल बना रहा है, right, this is X axis, this is Y axis. तो एक्स एक्सिस से एंगल जो बना रहा है दैट इज फाई। तो अगर आप देखेंगे फाई अगर यहाँ पे है हमारे पास, तो अगर मैं, अ, फाई की लिमिट देखूँ तो फाई की लिमिट यहाँ से स्टार्ट होगी, अ, एक्स लाइन से, इस लाइन से, और यहाँ पे खत्म होगी। तो कैसे होगा, ये फाई है, इसको पूरा ऐसा रोटेट होना होगा, राइट। तो इस तरीके से रोटेट होने के लिए मतलब एंगल कहाँ से कहाँ जाएगा, फाई इज इक्वल टू जीरो से पाई तक जाएगा, राइट, 180 डिग्री। तो ये आ जाएगा जीरो टू पाई एंड ये आ जाएगा जीरो टू पाई, ओके। आप सभी लोग इस इंटीग्रेशन को आराम से सॉल्व कर सकते हैं। तो ये आ जाएगा four pi epsilon naught R. अगर मैं बात करूं कॉस फाई जीरो टू पाई, मुझे पता है ये जीरो होता है, स्टैंडर्ड इंटीग्रेशन है, राइट, एंड अदरवाइज आप इसको सॉल्व कर सकते हैं बड़ी आसानी। और साइन फाई जीरो टू पाई मुझे पता है इसकी वैल्यू टू होती है, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा माइनस टू जे कैप।
अगर आपको स्टैंडर्ड इंटीग्रेशंस पता है तो आप डायरेक्टली कर सकते हैं, राइट? नहीं तो आप इस इंटीग्रेशन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। आई डोंट थिंक कि किसी को यहाँ पे साइन फाई और कॉस फाई का इंटीग्रेशन नहीं आता होगा। Okay fine, you solve it, you will get the answer. But otherwise you can write these standard integral 0 से पाई cos phi d phi की वैल्यू 0 होती है और 0 से पाई sin phi d phi की वैल्यू 2 होती है। आप जब बार-बार प्रैक्टिस करेंगे किसी चीज़ की तो अपने आप याद हो जाएंगे, तो आपको इस चीज़ को रटने की कोई ज़रूरत नहीं है, राइट? क्योंकि मैं काफ़ी बार इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर चुका हूँ, तो इसलिए मेरे को ये चीज़ें याद हैं। तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं कि मुझे कैसे याद हैं, आपको क्यों नहीं याद है। आपको भी ये आसानी से धीरे-धीरे याद हो जाएंगे। चलिए, तो ये 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, तो ये 2 टाइम्स यहाँ कैंसिल हो गया। देयरफॉर नेट electric field हमारे पास कितना आ गया, नेट electric field आ गया lambda upon 2 pi epsilon naught R और ये माइनस का जे का। So this will be the electric field due to semicircular loop at its, uh, center. Okay, तो आई होप किसी को इसमें प्रॉब्लम नहीं आई होगी। Now we will move to next example. Next example क्या है, अभी यहाँ पे, आ, हमें एक आर्क गिवन है, राइट? सेम प्रॉब्लम है, कोई डिफरेंस नहीं है, राइट? इस आर्क में क्या गिवन है हमें, ध्यान दीजिए। हमको बोला हुआ है कि इसकी चार्ज डेंसिटी है लैम्डा और इसकी रेडियस है आर, ये आपको गिवन है, राइट? इस, आ, आर्क की रेडियस आर है। आपको क्या फाइंड आउट करना है, electric field at point O. तो कैसे फाइंड आउट करेंगे, वही जो अभी किया था, एक स्मॉल सेक्शन लेंगे डीई का, राइट? और उस डीई की वजह से हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये फाई एंगल है, ये डी फाई हो जाएगा, तो ये वाला हो जाएगा R D phi. I don't think किसी को कोई प्रॉब्लम आएगी, राइट? और जब आप यहाँ पे डीई की वैल्यू निकालेंगे इस स्मॉल एलिमेंट की वजह से, तो आप ध्यान से देखिए इस डीई में और यहाँ पे जो हमने डीई कंसीडर किया इसमें कोई अंतर नहीं है, राइट? केवल अंतर कहाँ पे आएगा, जब हमने फाई की लिमिट लिया था 0 से पाई, यहाँ पे अभी फाई की लिमिट केवल 0 से पाई बाई 2 लेनी, बस इतना ही डिफरेंस है। तो मैं यहाँ से डायरेक्टली डी की वैल्यू ले सकता हूँ, तो आप करेंगे तो डी की वैल्यू एग्जैक्टली यही आएगी। तो डी की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, यहाँ से अगर मैं लिखना चाहूँ डी की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट। सो डी ई की वैल्यू अगर आप लिखेंगे that will be 1/4 pi epsilon naught lambda d phi over R, और यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास minus cos phi I cap minus sine phi J cap.
राइट। इसको मैं दोबारा सॉल्व नहीं करना चाह रहा हूँ कि किस तरीके से हम डी लेके आएँगे। ये मैग्नीट्यूड पार्ट से आया और ये डायरेक्शन पार्ट से। एग्जैक्टली सेम थिंग जो हमने प्रीवियस एग्जाम्पल में की थी। ओके, अब यहाँ पे अगर नेट electric field निकालना है हमें, net electric field, rather I, I should say, uh, electrostatic field. आप ध्यान रखिए जो इलेक्ट्रिक फील्ड्स निकाल रहे हैं, this is, this is the part of electrostatics. So therefore E हमारे पास क्या हो जाएगा, that will be simply integral of dE. इसको रख देंगे तो हमारे पास यहाँ पे lambda upon 4 pi epsilon naught R, ये बाहर आ जाएगा, सब कुछ कांस्टेंट है। तो अंदर क्या बचेगा हमारे पास, अंदर हमारे पास बचेगा minus cos phi minus I cap cos phi d phi minus J cap integral sine phi, uh, d phi, ये बचेगा। अब फाई की लिमिट देखिए, फाई कहाँ से स्टार्ट होगा, फाई इस लाइन से स्टार्ट होगा, इस लाइन पे खत्म होगा, तो इस लाइन पे फाई की वैल्यू 0, इस लाइन पे फाई की वैल्यू पाई बाई टू, तो 0 से पाई बाई टू, यहाँ भी 0 से पाई बाई टू। अगेन मैं यहाँ पे आपको स्टैंडर्ड वैल्यू याद दिला दूँ, इसकी स्टैंडर्ड वैल्यू होती है 1 और इसकी भी स्टैंडर्ड वैल्यू होती है 1। हालाँकि हमने इन चीज़ों को आपको, अ, वेक्टर अलजेब्रा, अ, में आपको ऑलरेडी बता दिया, लेकिन आपको अगर नहीं पता है तो मैं दोबारा बता देता हूँ। देखिए कॉस का आप ग्राफ याद रखिए, तो कॉस का ग्राफ कुछ इस तरीके से होता है, राइट। तो ये 0 होता है, ये पाई बाई टू होता है, ये पाई होता है, ये थ्री पाई बाई टू होता है और ये टू पाई होता है। अब आप एक चीज ध्यान रखिए कि जो ये इतना सेक्शन होता है कॉस या साइन के कर्व में, उसका वैल्यू 1 होता है, राइट। इसका वैल्यू माइनस वन होता है, इसका वैल्यू माइनस वन होता है और इसका वैल्यू 1 होता है। यानी कि आप देख लिए 4 क्वाड्रेंट होते हैं, तो एक क्वाड्रेंट ये हो गया, एक क्वाड्रेंट ये हो गया, एक ये हो गया, एक हो गया, सब में 1 वैल्यू होती है, right, area under the curve. लेकिन अगर एक्सिस से नीचे है तो माइनस ले लेंगे ऊपर। सिमिलरली साइन में देख लीजिए, साइन के केस में आपके पास ऐसा होता है कर्व, राइट। इस केस में आपके पास ये 0 है, ये पाई बाई टू है, ये, अ, पाई है, ये थ्री पाई बाई टू है और ये टू पाई है। तो इस वाले सेक्शन का जो एरिया होगा दैट इज 1, इस वाले सेक्शन का जो एरिया होगा that is also 1, this is minus one and this is minus one.
आई होप सबको क्लियर है। अब आप देखिए, अगर आप साइन को जीरो से टू पाई इंटीग्रेट करेंगे तो बेसिकली आप इनको ऐड कर रहे हैं, राइट। तो ऐड कीजिए तो one plus one minus one minus one तो जीरो आएगा, तो हमने बताया था आपको। अच्छा, जीरो से पाई तक कीजिए साइन को इंटीग्रेट तो one plus one two, last, अ, में हमने डिस्कस किया था लास्ट एग्जाम्पल में। यहाँ पे देखिए कॉस को अगर मैं बोलूँ जीरो से पाई इंटीग्रेट कीजिए, कर्व देख के आप इसका आंसर निकाल सकते हैं। कॉस फाई डी फाई मैंने बोला आपको जीरो टू पाई इंटीग्रेट कीजिए, राइट। देखिए जीरो से लेकर पाई तक ये प्लस वन है, ये नीचे माइनस वन है, प्लस वन माइनस वन कितना हो गया, जीरो। याद रखने की कोई जरूरत नहीं, आप डायरेक्टली इसको इस तरीके से। सिमिलरली अगर मैं आपको बोलूं कॉस फाई पाई बाई टू से टू पाई तक निकालिए, अब आप इसको सॉल्व करते रहेंगे, मैं सॉल्व नहीं करूंगा, मैं देखूंगा पाई बाई टू से लेकर टू पाई तक तो माइनस टू नीचे आएगा और ये प्लस वन ऊपर आएगा तो माइनस वन आंसर आएगा। आप चेक कर लीजिए, राइट। आप इसी तरीके से प्रैक्टिस कर। अगर मैं इसी की बात करूं, इस एग्जांपल में हमारे पास क्या आया है, zero to pi by two cos phi d phi, तो जीरो से पाई बाई टू तक आप देखो तो ये वैल्यू वन है। साइन फाई के लिए देखो जीरो से पाई बाई टू तक, यहां तक ये वैल्यू वन है, तो मैंने दोनों जगह वन वन वैल्यू रख दी। आई होप अब आप इस ट्रिक को अप्लाई करके कॉस और साइन के इंटीग्रेशंस इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं, राइट। चलिए, तो हमारे पास तो डायरेक्टली यहाँ पे electric field की वैल्यू आ जाएगी, तो electric field would be lambda upon 4 pi epsilon naught r, and this will be 1 1, that is minus I cap minus j cap. So this will be our answer. Okay, I hope सबको ये चीज क्लियर हो गई होगी। Now we have next example, a line charge density lambda on this rod. Calculate electric field at point P. At this point we need to find out electric field above, uh, the end, above a end of the wire, right? ये वायर है तो इसके किसी एंड के ऊपर, तो यहाँ पे हमने एंड ले लिया, इस, इस पॉइंट पे हमें electric field निकालना है। तो देखिए इसके लिए क्या करेंगे, अगेन वही स्ट्रेटेजी है, we will take a very small section, right? Let's say हमने क्या लिया, स्मॉल सेक्शन dx, क्योंकि ये वन डायमेंशनल ऑब्जेक्ट है तो इसमें dl की वैल्यू कैसे लेंगे, या फिर dx लेंगे, dy लेंगे या dz लेंगे, तो हमने dx कंसीडर कर लिया, राइट। अब आप देखो dx से इसकी लेंथ, और हमने क्या अज्यूम कर लिया कि यहां से लेकर यहां तक इसकी लेंथ कितनी है, इस स्मॉल एलिमेंट की x है। इस पे चार्ज कितना होगा, अब मैं यहां पे डायरेक्टली लिख सकता हूं, आई थिंक लैम्डा की वैल्यू क्या होगी, d q over d l, लेकिन डी एल यहाँ पे क्या है, डी एक्स, तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं, डी क्यू की वैल्यू क्या हो जाएगी, lambda times d x. I don't think कि मुझे इसके लिए स्पेशली, अ, कोई नई जगह, अ, यहाँ पे मुझे कुछ लिखना पड़ेगा चार्ज ऑन एलिमेंट, अभी तक सबको ये चीज क्लियर हो गई होगी। अब हम क्या करेंगे, इस एलिमेंट को as a point charge consider करेंगे और पी पॉइंट पे electric field निकालेंगे। Therefore electric field due to small element dx at point P, right. हमें electric field निकालना है due to this small element at point P। तो कितना आएगा, ध्यान से कैसे निकाल सकते हैं, ये हो जाएगा DE। Now DE मैंने यहाँ पे वेक्टर लिखा है, आप देखें तो इसके बाद दो इंफॉर्मेशन होनी है। पहली चीज मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड हम कैसे यूज करेंगे, हमें पता है पॉइंट चार्ज का फॉर्मूला क्या होता है। तो पॉइंट चार्ज का फॉर्मूला लगाएँगे तो one by four pi epsilon naught charge is d q divided by r square, the distance between the charge and the point of interest. तो कितना होगा, ये जेड डिस्टेंस हमें दिया है, ये एक्स डिस्टेंस दिया है, तो ये क्या आ जाएगा under root x square plus z square. I think सबको क्लियर होगा। तो उसका स्क्वायर कर देंगे क्योंकि क्यू अपॉन आर स्क्वायर होता है, तो ये आ जाएगा x square plus z square. Okay, ये हो गया magnitude part. Now we have to write direction. Direction कैसे लिखेंगे अगेन, तो डायरेक्शन के लिए हम एज्यूम कर लेते हैं, let's say this angle is theta, right. तो ये एंगल थीटा है तो इस पॉइंट पे electric field की डायरेक्शन कैसे होगी, इस पॉइंट पे because of that small element D will be like this. अगर डी कुछ ऐसा होगा तो इसके दो कंपोनेंट बनेंगे, हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल। अब बताइए हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल कितना बनेगा, थीटा। तो वर्टिकल के साथ अगर मैं एंगल लिखूं तो क्या बनेगा, 90 माइनस थीटा। ओके, तो अब आप देखिए यूनिट वेक्टर कैसे लिखेंगे, cos alpha, alpha is angle from x axis, तो एंगल फ्रॉम एक्स एक्सिस कितना बन रहा है, cos theta, that is i cap. लेकिन आई कैप कौन सा है, नेगेटिव। अगर मैं यहाँ पे रेफरेंस डायरेक्शंस ले लूं, ये एक्स डायरेक्शन ये वाई डायरेक्शन, तो नेगेटिव एक्स डायरेक्शन, तो ये आ जाएगा minus i cap. Okay, plus then हम लिखेंगे y component, that is cos beta. Beta is the angle from y axis, तो ये डी कितना एंगल बना रहा है वाई एक्सिस से, 90 माइनस थीटा, तो ये आ जाएगा cos 90 minus theta into J cap. देखिए ये ऊपर की तरफ है, राइट, तो पॉजिटिव वाई डायरेक्शन की तरफ है, इसलिए हमने क्या लिख दिया, जे कैप। आप इस चीज को ध्यान से समझ लीजिए क्योंकि मैं इस चीज पे इतना ज्यादा, अ, फोकस इसलिए करवा रहा हूं आप सभी से क्योंकि आपको अगर ये वेक्टर लिखना आ गया तो आप आगे आपको कोई प्रॉब्लम्स नहीं होंगी, राइट। तो आपको पता होना चाहिए वेक्टर कैसे लिखना है। तो मैग्नीट्यूड हमने लिख लिया, डायरेक्शन उसकी लिख ली। ओके, चलिए इसको मॉडिफाई करते हैं। तो DE vector we can write as one by four pi epsilon naught, that we write at lambda d x, right. हमें पता है डी क्यू की वैल्यू लैम्डा डी एक्स है, divided by x square plus z square, okay. और इसको हमने लिख दिया minus cos theta i cap plus sine theta j cap. I don't think यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम होगी। अब बात आती है net, therefore net electric field फील्ड E निकालना है अभी। अब इसके बाद ये सारी प्रॉब्लम जो बची है वो इंटीग्रेशन की बची है, तो आई होप सभी को इंटीग्रेशन आते होगा। सो, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं lambda upon four pi epsilon naught हम एक साथ लिख सकते हैं, ये आ जाएगा डी एक्स ओवर, ये आ जाएगा x square plus z square, right, और यहाँ आ जाएगा minus cos theta i cap plus sine theta j cap. Okay, इसको हम फर्दर मॉडिफाई करेंगे तो lambda upon four pi epsilon naught ये आ जाएगा हमारे पास integration d x over x square plus z square, और इसको हम ऐसे ही रहने देते हैं अभी cos theta i cap plus sine theta j cap. अब इसको बस हमें सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करना है आपको पता है, z is a constant quantity here, so this is something a square plus x square term, तो सब्सटीट्यूशन करना पड़ेगा, या फिर x is equal to a tan theta रखना पड़ेगा, या x is equal to a cot theta रखना पड़ेगा। वो किस हिसाब से रखना पड़ेगा, यहाँ हमें देखना पड़ेगा कि x और z के बीच में क्या रिलेशन है। तो अगर मैं यहाँ से देखूं तो ज-, अ, x अपॉन z की वैल्यू अगर मैं देखूं तो ये आ जाएगी cot थीटा के बराबर। ओके, x अपॉन z अगर मैं देखूं तो ये आ जाएगा cot थीटा के बराबर। तो हमारे पास x इज इक्वल टू क्या आ जाएगा यहाँ से, x is equal to z cot theta. तो हम dx की वैल्यू अगर निकालना चाहे तो क्या आ जाएगा, अ, z minus cosec square theta d theta. इन वैल्यूज को यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देंगे। So therefore net electric field हमारे पास कितना आ जाएगा, नेट electric field आ जाएगा lambda upon four pi epsilon naught, और ये dx की जगह आ जाएगा minus z cosec square theta d theta divided by, okay, और ये आ जाएगा हमारे पास, आ, z square cot, uh, square theta plus z square, right, और यहाँ आ जाएगा minus cos theta i cap plus sine theta j cap. Okay, limits के बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे, राइट। लिमिट्स हम x की ही पुट करेंगे तो उसके लिए हम ट्रांसफॉर्म करेंगे थीटा को अगेन x में। तो ये आ जाएगा lambda upon four pi epsilon naught, ऐसे ही आ जाएगा। देखिए यहाँ से जेड स्क्वायर कॉमन आएगा, जब जेड स्क्वायर कॉमन आएगा तो अंदर बचेगा one plus cot square theta, तो ये बनेगा z square one plus cot square theta, right, and one plus cot square theta is cosec square theta. तो ये one plus cot square theta से ये कॉसेक स्क्वायर थीटा कैंसिल हो जाएगा, राइट। तो हमारे पास क्या बचेगा, इस जेड से ये जेड स्क्वायर का एक पावर कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बचेगा, माइनस साइन हम बाहर लिख लेते हैं, चलिए, तो हमारे पास बचेगा इंटीग्रल, राइट, आ, और जेड भी कांस्टेंट है तो उसको भी बाहर लिख सकते हैं, तो ये आ जाएगा d theta और माइनस साइन हम ऑलरेडी बाहर ले चुके हैं तो ये आ जाएगा यहाँ पे minus cos theta i cap plus sine theta j cap, ये हमारे पास इंटीग्रेशन आ जाएगा। चलिए इसको फर्दर सॉल्व करें तो माइनस है four pi epsilon naught z, cos theta का इंटीग्रेशन क्या होगा, that will be sine theta, तो minus sine theta i cap, sine theta का इंटीग्रेशन माइनस कॉस थीटा, तो minus cos theta j cap. ये माइनस से अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो एवरीथिंग विल बी प्लस, तो हमारे पास आ गया one by four pi lambda upon four pi epsilon naught z, और ये आ जाएगा हमारे पास sine theta i cap plus cos theta j cap. Okay, अभी हमें इसमें लिमिट्स रखनी है। लिमिट्स कहाँ से कहाँ तक जाएँगी, x is equal to zero to x is equal to L, limit यहाँ से यहाँ तक जाएँगे। देखिए ध्यान से, यहाँ पे x की वैल्यू जीरो होंगी और यहाँ पे x की वैल्यू l होगी, तो लिमिट्स जीरो टू एल हमारी जाएँगी। तो जब हम limit x is equal to zero to L रखेंगे, लेकिन ये तो थीटा की टर्म में, तो हम साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू यहाँ से निकालेंगे। तो साइन थीटा क्या आएगा यहाँ से, अगर मैं देखूँगा तो z upon x square plus under root x square plus z square, और कॉस थीटा क्या आएगा, x upon under root x square plus z square. तो साइन थीटा हमारे पास हो जाएगा यहाँ पे, but sine theta is equal to है हमारे पास z upon under root x square plus z square, and cos theta है हमारे पास x upon under root x square plus z square. I hope इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम पहले इन वैल्यूज को यहाँ सब्स्टिट्यूट करेंगे और फिर लिमिट्स पुट कर लेंगे। सो देयरफॉर ई की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास lambda upon four pi epsilon naught z, और साइन थीटा की वैल्यू रखेंगे तो ये आ जाएगा z upon under root x square plus z square, and this will be i cap. And then cos theta की वैल्यू रखेंगे तो x upon under root x square plus z square and this will be j cap, और यहाँ जीरो टू एल। ओके, तो x की लिमिट अब जीरो टू एल रखेंगे, तो सबसे पहले एल रख, रख लेते हैं, तो ये आ जाएगा four pi epsilon naught z. जैसे ही एल रखेंगे तो ये आ जाएगा जेड अपॉन, ये आ जाएगा under root L square plus z square. जैसे ही जीरो रखेंगे वो आ जाएगा हमारे पास z upon under root z square, क्योंकि x की जगह जीरो आ जाएगा तो z upon under root z square that is i cap, so simply one आ जाएगा, और यहाँ पे हमारे पास आई कैप आ गया प्लस, जब इसमें हम अपर लिमिट रखेंगे तो ये आ जाएगा L upon under root L square plus z square, और जब लोअर लिमिट रखेंगे तो देखिए x की जगह जैसे ही जीरो रखेंगे तो वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो जीरो हो जाएगा, तो ये j cap. So this will be the net electric field due to rod.
कब? जब हम उसके किसी एक एंड पे हम electric field की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, राइट। तो सिचुएशन ये है कि हमारे पास एक ये रॉड है जिसमें चार्ज डेंसिटी लैम्डा है, राइट। तो इसके एक एंड पे जेड डिस्टेंस ऊपर किसी पॉइंट पे electric field की वैल्यू ये मिलेगी हमें। आई होप सबको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। ओके, चलिए अब नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल है calculate the charge on circular disc of radius R that carries a charge density of this. So this is the new way. आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, उसने कहा है कि चार्ज बोला किसके ऊपर है, डिस्क के ऊपर है, राइट। ये कोई डिस्क है ऐसा, इसके ऊपर है। दिया क्या है हमें, K R square delta Z, where delta is the delta function, Dirac delta function. अब देखिए ये डिराक डेल्टा फंक्शन, यहाँ पे आपको एक कंफ्यूजन होगा कि आपको गिवन तो है डिस्क, राइट, ये आपको डिस्क गिवन है जिसकी रेडियस आर है, और डिस्क होता है टू डायमेंशनल ऑब्जेक्ट, या हम बोले disc is a open surface. Open surface का कोई वॉल्यूम कंटेन नहीं करेगा, राइट। तो इसके पास वॉल्यूम डेंसिटी तो होनी ही नहीं चाहिए, लेकिन रो तो वॉल्यूम डेंसिटी होती है, तो इसमें वॉल्यूम डेंसिटी कैसे दिया है उसने? क्या किया है, जस्ट इस तरीके की प्रॉब्लम्स को समझने की कोशिश कीजिए। उसने यहाँ पे ये डिराक डेल्टा फंक्शन जो आपको दिया है वो डिफाइन करने के लिए दिया है कि डिराक डेल्टा फंक्शन किस पॉइंट पे डिफाइन है, वो कैसे फाइंड आउट करते हैं। जो ये फंक्शन है इसकी वैल्यू को जीरो के इक्वल रख देते हैं, तो z is equal to zero. अगर मान लीजिए यहाँ पे डेल्टा z माइनस टू होता तो मैं इस वैल्यू को जीरो रखता तो मेरे को पता चल जाता है मैं डिराक डेल्टा फंक्शन किस पॉइंट पे डिफाइन है। तो z minus two is equal to zero, तो z is equal to two. इस तरीके से हम फाइंड आउट करते हैं कि डिराक डेल्टा फंक्शन किस पॉइंट पे डिफाइन है और किस पॉइंट के लिए डिफाइन है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो यहाँ पे z is equal to zero के लिए, राइट। तो ये वाला जो प्लेन है वो कहना चाह रहा है यहाँ पे कि z is equal to zero पे जो चार्ज डेंसिटी है वो कितनी है, के आर स्क्वायर है। यानी कि मैं इसको ऐसा भी लिख सकता हूं यहाँ से कि ये सिग्मा इज इक्वल टू क्या है, के आर स्क्वायर। जस्ट कंफ्यूज करने के लिए उसने दिया था, राइट। तो ये क्या बताना चाह रहा है कि जो डिस्क है या जो प्लेन है वो कहां पे है, z is equal to zero plane पे। Z is equal to zero plane means x y plane पे, राइट, आप सभी को पता है। और जो चार्ज डेंसिटी है वो रो नहीं है बल्कि क्या है, सिग्मा है। So sigma is equal to K R square. Okay fine, हमें पता चल गया चार्ज डेंसिटी ये है, हमें चार्ज फाइंड आउट करना है। We know that Sigma का डेफिनेशन क्या होता है? Sigma is equal to D Q over D S और डी ए, जो भी आप लिखना चाहे वो है D S is the surface element, surface element. Okay, तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, D Q is equal to क्या आ जाएगा, sigma D S. I hope सभी को पता होगा कि सिग्मा डी एस, जो ये डी एस होगा that is surface element of a disc. और अगर आपको याद हो जब हमने कोऑर्डिनेट सिस्टम्स पढ़े थे वेक्टर अलजेब्रा और वेक्टर, अ, वेक्टर अलजेब्रा और वेक्टर कैलकुलस में, वहाँ पर हमने बताया था डिस्क का सरफेस एलिमेंट क्या होता है, तो वो क्या होता है, R D R D phi. Okay, आप इस तरीके से भी निकाल सकते हो कि सपोज करो कोई डिस्क है, तो डिस्क को आप क्या एज्यूम कर सकते हो कि disc is made up of rings, right, concentric rings जिनका रेडियस वेरी कर रहा है, राइट, और उनकी जो रेडियस है लेट से आर है और इस डिस्क की थिकनेस है D R. Okay, so in this case अगर आप इसका एरिया फाइंड आउट करना चाहें इसका, कि इसका एरिया कितना आएगा, एलिमेंटल एरिया कितना आएगा या स्मॉल एलिमेंट कितना आएगा, तो आप कैसे कर सकते हो। देखिए डी आर इसमें आर के डिस्टेंस में है और ये एज्यूम कीजिए कि यहाँ पे डी फाई एंगल है, तो देखिए इस कर्व की जो लेंथ होगी वो होगी आर डी फाई, राइट, और डी आर तो ये वाली थिकनेस है ही, ये वाली जो थिकनेस है यहाँ से लेकर यहाँ तक की वो लेंथ है डी आर। तो एरिया एलिमेंट जो ये वाला शेडेड एरिया एलिमेंट है वो हमारा क्या होगा, D R length into breadth, that is R D phi. तो D R R D phi, इस तरीके से भी आप निकाल सकते हैं। बट बेटर वे है कि आप इसको याद रखें कि डिस्क का एरिया एलिमेंट क्या होता है, R D R D phi. Okay, so अगर आपको ये याद है तो डी क्यू हमारा यहाँ से बन जाएगा sigma into R D R D phi, this is integration, right. Now this is surface integration, तो सरफेस इंटीग्रेशन है तो दो आएगा। तो यहाँ से अगर मैं स्टैंडर्ड फॉर्मूला बनाऊँ तो यहाँ से क्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी, क्यू की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास double integration sigma D S, where D S is the surface element. तो जो भी हमें ज्योमेट्री गिवन होगी उसका हम सरफेस एलिमेंट है। तो डिस्क की सरफेस एलिमेंट हमें पता है कि डिस्क की सरफेस एलिमेंट होती है R D R D phi, हमने उसको सब्सटीट्यूट कर दिया। सिग्मा की वैल्यू हमें पता है, यहाँ से सिग्मा की वैल्यू कितनी है, के आर स्क्वायर, इसको यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देंगे तो sorry I am so sorry, this is Q, okay, क्योंकि डी क्यू को जब इंटीग्रेट कर देंगे तो डी क्यू को जब इंटीग्रेट कर देंगे तो ये क्यू आ जाएगा। सो यहाँ से हम लिख देंगे Q is equal to डबल इंटीग्रल, और इसको हम लिख सकते हैं सिग्मा की जगह के आर स्क्वायर और आर डी आर तो है ही और डी फाइव। अब हम के तो कांस्टेंट है बाहर लिख लेंगे, तो ये आर क्यूब डी आर हो गया और ये डी फाई अलग से हो गया। अब इसका इंटीग्रेशन करना है तो डी फाई तो डिस्क बनाना है तो जीरो से टू पाई पूरा सर्कल जाना पड़ेगा, और आर की लिमिट कहाँ तक जाएगी, उसने कहा कि डिस्क की जो रेडियस है वो कैपिटल आर है, यानी कि सेंटर से लेकर और कैपिटल आर तक स्मॉल आर को जाना पड़ेगा, राइट। तो यानी कि इसकी लिमिट आ जाएगी जीरो टू कैपिटल आर। अब सॉल्व कर दीजिए, इसको इंटीग्रेट करके टू पाई आएगा और इसको इंटीग्रेट करके आएगा R to the power four upon four. तो यहाँ हम लिख सकते हैं के two pi R to the power four upon four, इससे कैंसिल हो गया तो हमारे पास आ गया के pi R to the power four upon two. This will be the total charge on this disc. Okay, I hope सबको समझ में आ गया होगा। तो इससे आपको यहाँ पे एक फॉर्मूला मिल गया है कि अगर आपको सिग्मा गिवन है तो आपको चार्ज कैसे फाइंड आउट करना है। तो ये हमारा फॉर्मूला है। बस आपके लिए इसके लिए क्या ढूंढना पड़ेगा, सूटेबल सरफेस एलिमेंट। और सरफेस एलिमेंट्स कैसे लिखते हैं for in different coordinate system, ये हम आपको वेक्टर एल्जेब्रा और वेक्टर कैलकुलस वाली प्लेलिस्ट में बता चुके हैं। Now we will move to next question. Again we have similar question. A circular disc of radius R has surface charge density sigma naught r square sin square theta. तो क्या गिवन है, सिग्मा हमें गिवन है sigma naught r square sin square theta, where theta is equivalent to phi here. हाँ, थीटा और फाई को एक्सचेंज कर सकते हैं डिस्क के मामले में। तो हमारे पास हमें क्यू निकालना है, तो क्यू क्या हो जाएगा, sigma into D S, double integral, right. तो सरफेस इंटीग्रल, तो सिग्मा की वैल्यू रख दो तो सिग्मा नॉट तो बाहर आ जाएगा, यहां जाएगा हमारे पास R square sine square theta, और सरफेस एलिमेंट अगर मैं लिखूं डिस्क का तो क्या लिखूंगा मैं, ये लिखूंगा मैं आर डी आर, और ऊपर हमने डी फाई लिखा था, यहाँ पे हम डी थीटा लिख सकते हैं क्योंकि डी थीटा और डी फाई को डिस्क के मामले में हम इंटरचेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लिख देंगे R D R D theta, क्योंकि यहाँ पे थीटा इंटीग्रल है। तो हम जस्ट अब क्या कर देंगे, इसको जस्ट सॉल्व करना है। तो ये आ जाएगा हमारे पास आर क्यूब डी आर, ये हमारे पास आ जाएगा यहाँ पे sine square theta d theta, integration आएगा जीरो टू टू पाई और ये आ जाएगा इंटीग्रेशन जीरो टू आर। अब आप फिर से देख लीजिए, यहाँ पे हमारे पास sine square theta d theta zero to two pi आ गया। आप हर बार इस इंटीग्रेशन को सॉल्व नहीं कर सकते, इसका डायरेक्ट वैल्यू हमें पता है that is pi. Okay, so आप याद रखेंगे तो बहुत आसान हो जाएगा, आप डायरेक्टली आंसर लिख पाएंगे। तो सिग्मा नॉट पाई, ये R to the power four आएगा अपॉन फोर, क्योंकि इसका इंटीग्रेशन करेंगे जब लिमिट ले लेंगे तो R to the power four upon four आएगा।
ओके, तो आई होप सबको ये क्वेश्चन समझ। तो इस क्वेश्चन में कुछ था ही नहीं। देखिए आपको ये पता है या आप पहले प्रैक्टिस करते आ रहे हैं तो आपको अभी तक पता चल गया होगा, राइट। सेकंड आपको क्या पता है, ये तो सिंपल इंटीग्रेशन पता है। थर्ड आपको क्या पता है, ये सरफेस एलिमेंट पता है। तो ये प्रॉब्लम आपके लिए बहुत आसान है। लेकिन आपको ये छोटी-छोटी बेसिक बातें नहीं पता हैं कि डिस्क का सरफेस एलिमेंट क्या होता है, स्पेरिकल सरफेस का सरफेस एलिमेंट क्या होता है, सिलिंड्रिकल सरफेस का सरफेस एलिमेंट क्या होता है, तो आपके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी। ओके, आप इस चीज़ को ध्यान रखिए। So again I am recommending कि आप पहले वेक्टर अलजेब्रा और वेक्टर कैलकुलस की पूरी सीरीज को अच्छे से समझ लीजिए, अगर आपने अभी तक नहीं देखी है, तब जाकर आप इस सीरीज को देखिए। Now we will move to next question. So next example is a spherical shell. Now remember it is a shell. Shell मतलब उसके अंदर कुछ नहीं है, राइट? फुटबॉल की तरह अंदर हवा है, राइट? कुछ है नहीं अंदर। Of radius r has charge density sigma. Now remember, भले ही शेल वॉल्यूम कंटेन कर रही है, वॉल्यूम क्रिएट कर रही है, क्लोज सरफेस है, लेकिन चार्ज जब डिस्ट्रीब्यूट होगा तो केवल सरफेस पे ही होगा, क्योंकि अंदर तो मटेरियल है ही नहीं उसमें, राइट? तो अंदर मटीरियल अगर उसमें अंदर है नहीं तो पूरा का पूरा चार्ज सरफेस पे डिस्ट्रीब्यूट होगा। इसलिए इसने यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ये charge density, surface charge density given है, right, instead of volume charge density. आप इस बात को ध्यान रखिए। जब हम शेल के बारे में डिस्कस करेंगे, स्पेरिकल शेल के बारे में, वहां पे हम इन चीजों को अच्छे से डिस्कस करेंगे। चलिए अभी हम देखते हैं हमको क्या गिवन है। हमको गिवन है एक शेल गिवन है, राइट, और इसकी रेडियस कुछ आर है, राइट, ये हमको गिवन है। और चूंकि ये शेल है तो इसकी जो चार्ज डेंसिटी दी हुई है हमें वो सिग्मा दिया हुआ है इंस्टेड ऑफ रो, हालांकि इसमें वॉल्यूम बन रहा है, तो ये आ जाएगा sigma naught cos square theta. Okay, now यहाँ पे थीटा और फाई इंटरचेंजेबल नहीं है, बट एनीवे, तो यहाँ से हम क्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, double integral sigma ds. Okay, आप चाहें तो इस डेफिनेशन से हमेशा स्टार्ट कर सकते हैं d q over d s से, फिर इस ds को यहाँ ले जाइए, इंटीग्रेट कीजिए, आपके पास ये इक्वेशन आ जाएगी। तो यहाँ से क्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी, क्यू की वैल्यू आ जाएगी sigma naught cos square theta ds. Now अगर मैं बात करूं कि आप सरफेस, स्पेरिकल सरफेस का सरफेस एलिमेंट क्या होता है, तो स्पेरिकल सरफेस का सरफेस एलिमेंट क्या होता है ऑफ रेडियस आर, अगर आपको याद होगा तो that and that is r sine theta d theta d phi, right. तो this is r square sine theta d theta d phi, this is the surface element of spherical shell, this is ds for spherical surface of radius radius R, right. आपको अगर नहीं पता है तो आप इस चीज को ध्यान से देख लीजिए। अगेन आई एम रिपीटिंग, ये चीजें हम वेक्टर अलजेब्रा और वेक्टर कैलकुलस में ऑलरेडी अच्छे से सॉल्व कर चुके हैं और बता भी दिया है वहाँ पे। अगर आपको क्विकली जाना है तो एटलीस्ट आप कोऑर्डिनेट, अ, सिस्टम्स वाले लेक्चर्स को देख लीजिए, वहाँ पे हमने इसको डिटेल में डिस्कस किया है for surface element at least कि डिफरेंट सरफेसेस के सरफेस एलिमेंट कैसे लिखेंगे। तो यहाँ से Q की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, ये आ जाएगी sigma naught cos square theta. Okay, now अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो ये आ जाएगी हमारे पास R square sine theta d theta and d phi. Okay, so theta क्या होता है? अगर मैं, अ, स्फीयर के केस में बात करूँ तो ये एक्स डायरेक्शन है, ये वाई डायरेक्शन है और ये जेड डायरेक्शन है। तो किसी भी पॉइंट को अगर मैं पी पॉइंट को ले लूँ तो जेड एक्सिस से जो एंगल बनता है दैट इज थीटा, और पी पॉइंट का हॉरिजॉन्टल, अ, ग्रेट सर्कल में जो प्रोजेक्शन पे जो एक्सिस बनता है दिस इज फाई, राइट। उस प्रोजेक्शन का जो एक्स एक्सिस एंगल है दैट इज फाई। तो फाई की लिमिट क्या होती है ना, स्फीयर बनाने के लिए इसको पूरा ऐसा हॉरिजॉन्टल में घूमना पड़ेगा, तो फाई की लिमिट जाती है 0 टू 2 पाई, राइट। और थीटा की लिमिट क्या होती है, इस पॉइंट से शुरू होके और नेगेटिव जेड तक खत्म होती है, यहाँ से लेकर ऐसे जाके यहाँ पे खत्म हो जाती है नेगेटिव जेड पे, राइट। सो वहाँ पे सो फाई की लिमिट हमारे पास क्या हो जाएगी, 0 टू 2 पाई, और थीटा की लिमिट हो जाएगी 0 टू पाई फॉर स्फीयर। तो ये आ जाएगा सिग्मा नॉट, बाहर आ जाएगा, आर स्क्वायर कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, ये आ जाएगा cos square theta sine theta d theta, और ये आ जाएगा 0 टू पाई। ओके, और यहाँ पे फाई के केस में d phi simply 0 to 2 pi. तो इसका इंटीग्रेशन तो डायरेक्टली 2 पाई हो गया, तो 2 pi sigma naught R square, right. Cos square theta, cos theta को अगर मैं टी पुट करूँगा तो minus sine theta d theta d t बनेगा, राइट। तो ये आ जाएगा minus t square integral d t यहाँ पे, राइट। तो इसको कर लीजिए 2 pi sigma naught R square, और यहाँ पे आ जाएगा minus cos, that will be, इसका इंटीग्रेशन कितना होगा, टी क्यूब बाई थ्री। तो टी क्यूब बाई थ्री मतलब, अ, टी की जगह कॉस थीटा रखेंगे तो cos, uh, cube theta by three ये आ जाएगा हमारे पास। और लिमिट कहाँ से कहाँ तक जाएँगी, 0 से पाई तक। तो ये माइनस साइन हमने अंदर लिख दिया, तो ये आ जाएगा two by three pi sigma naught R square, और पाई जब हम लिमिट रखेंगे तो कॉस पाई की वैल्यू माइनस वन होती है, तो उसका क्यूब भी माइनस वन होगा, so that will be plus one minus, already minus है, that will be plus one again, okay. और कॉस जीरो की वैल्यू 1 होती है तो ये वन बाई थ्री।
I am so sorry that three is already outside, तो ये यहाँ पे केवल ही आ जाएगा। तो इसको हम अगर फर्दर सॉल्व करेंगे तो four by three pi sigma naught R square. So this is the amount of the charge on a spherical shell which has a charge density of sigma naught cos square phi, cos square theta. I hope ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी, राइट। किसी को कोई डाउट नहीं होगा इसमें। सो, अगर आपको ये अच्छे से समझ में आ गई है तो आप आगे आई थिंक कोई भी सिग्मा गिवन है आपको या लैम्डा गिवन है तो आप चार्ज फाइंड आउट कर सकते हैं। देखिए ये छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स है, लेकिन यही प्रॉब्लम्स है जो आपका बेसिक्स बिल्डअप करेंगी, और फिर जब हम एग्जामिनेशंस बेस्ड क्वेश्चंस, अ, लेंगे तो वहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, राइट। हम ऐसा भी कर सकते थे कि हम डायरेक्टली एग्जामिनेशन बेस्ड क्वेश्चंस पे जाएँ, लेकिन मैं तो प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता हूँ, लेकिन क्या आप कर सकते हैं? इसके लिए ये बेसिक्स डेवलप करना बहुत ज़रूरी है। इसलिए आप लोग भी मेहनत करते रहिए, हम भी मेहनत करते रहेंगे। ओके, चलिए नाउ एक प्रॉब्लम है जो आपको खुद से सॉल्व करनी है, और ये प्रॉब्लम है we need to find out electric field at point P, at this point P, right, of disc of radius R and surface charge density sigma. इस surface charge density sigma given है, ये डिस्क है एक और उसकी रेडियस आर है। हमें पी पॉइंट पे electric field की वैल्यू निकालनी है। तो ये प्रॉब्लम आपके लिए एज अ प्रैक्टिस प्रॉब्लम रहेगी, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा कि हम कैसे इसको सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम इस प्रॉब्लम को डिस्कस करेंगे।